Hello everyone, my name is Naz and I welcome to you in my channel Naz Pathshala. Expert in speaking English in 15 days English series with me. आज का जो हमारा डे है DAY13, डे 12 में हमने जो पढ़ा था people nature traits calling name. अक्सर हम किसी पर्सन के नेचर के अकॉर्डिंग या हम जिस पर्सन से जैसे बात करते हैं उसका नेचर जैसा हमें शो होता है या लगता है या फील होता है, तो हम उसे किस तरीके से जो है पुकारते हैं या एक्सप्रेस करते हैं। जैसे कोई चश्मा पहन रहा है तो हम अक्सर कहते हुए मिलते हैं बिल्कुल चश्मू टाइप का है, ठीक है, कोई डफर टाइप का है, तो हम उसे अक्सर उसके नेचर के हिसाब से या जिस तरीके से वो बिहेव करता है दूसरे पर्सन के साथ, तो आप किस तरीके से उन्हें जो है उनके वर्ड के अकॉर्डिंग या सेंटेंस के अकॉर्डिंग, उनके नेचर के आउटफिट्स के अकॉर्डिंग जो हम उन्हें पुकारते हैं या क्वालिटीज़ के अकॉर्डिंग, तो कौन से ऐसे ट्रेट्स हैं जिसके थ्रू हम उन्हें पुकार सकते हैं या कौन-कौन सा ऐसा नेचर है। So let's see. Jack of all trades, someone who can do many things very well. वैसे आपने इस वर्ड को या ऐसे सेंटेंस वाले पर्सन की तलाश अक्सर जो है ससुराल वालों को ज़्यादा रहती है, या फिर अगर जॉब अगर आप कर रहे हैं तो आपके जो बॉस हैं वो आपको काफ़ी पसंद करेंगे अगर आप में ये क्वालिटीज़ देखी गई हो। क्या क्वालिटी है वाला जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स, मतलब वो इंसान या वो पर्सन जो कई कामों को बहुत परफेक्टली तरीके से करता हो। क्योंकि अक्सर आपने सुना होगा कि हम हमेशा ये कहते हुए नज़र आते हैं कि यार हमेशा एक काम एक टाइम में एक ही काम करना चाहिए और वो भी अच्छे से करना चाहिए, ठीक है। खैर ये तो बात बिल्कुल फैक्ट है, गलत नहीं है, लेकिन हम अक्सर ऐसे पर्सन की क्वालिटी ढूंढ लेते हैं कि नहीं यार इंसान ऐसा मिलना चाहिए जो सारे काम परफेक्टली करता हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक ही काम परफेक्ट करता हो, कई काम से या कई ऐसी चीज़ें हैं जो वो एक साथ भी बहुत अच्छे तरीके से करता हो, तो ऐसे पर्सन को हम क्या कहेंगे, जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स, मतलब ऑलराउंडर। इन सिंपल वे में अगर बात करें, ऑलराउंडर पर्सन जो कई कामों को बिल्कुल परफेक्टली करता हो, जिसमें उसकी किसी भी तरीके से कोई कमी नहीं निकाल सकते हैं। तो अक्सर आपको पता होगा बॉस को ऐसे जो है एम्प्लॉय काफ़ी पसंद आते हैं जो हमेशा कई काम को जो है परफेक्टली करता हो। और ससुराल में तो पूछिए ही मत, बहुत ज़्यादा डिमांड होती है इस चीज़ की कि हमारी बहू जो है वो काफ़ी गुणी होनी चाहिए जो कई कामों को बिल्कुल परफेक्टली कर पाए। Okay, so you have to find out this kind of person in your life, jack of all trades. Next, Early bird, someone who likes getting up early in the morning. Okay, ऐसे पर्सन जिसे हम अक्सर सुना होगा, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं उनमें ही I think बहुत ज़्यादा क्वालिटी पाई जाती है, जो अक्सर मॉर्निंग में जल्दी उठना पसंद करते हैं। ठीक है, खैर स्टूडेंट्स तो बिल्कुल भी पसंद नहीं करते ऐसी चीज़ों को, और ना ही आजकल लॉकडाउन में देखिए मोस्टली सभी का रूटीन ख़राब हो रखा है और सभी पर्सन जो है मोस्टली बहुत ज़्यादा लेट उठते हैं। लेकिन अर्ली बर्ड की अगर हम बात करें तो ऐसा पर्सन जिन्हें मॉर्निंग में उठना पसंद होता है, जो अक्सर सुबह बहुत ज़्यादा जल्दी उठते हैं, चाहे कोई काम है या नहीं है, लेकिन दुनिया में कई ऐसे पर्सन हैं। अक्सर डॉक्टर भी एक बात बोलते हैं कि आपको हमेशा जल्दी जो है उठना चाहिए। ठीक है, तो ऐसे पर्सन जो हमेशा जल्दी उठते हैं मॉर्निंग के अंदर, तो हम उन्हें क्या पुकार सकते हैं? Early bird. Cheapskate. Cheapskate means someone who hates to spend money. आज के ऐसे पर्सन काफ़ी मिल जाते हैं और स्पेशली लॉकडाउन में तो कहा जाए सारे ही पर्सन ऐसे हो चुके हैं, क्योंकि कोरोना जी ने जो है हमें सबको ऐसा ही बना दिया है, क्योंकि लोगों के पास पैसे ही नहीं बचे हैं, तो भला ऐसे ही सिचुएशन आ जाए। लेकिन यहाँ सिचुएशन पे डिपेंड नहीं है, ये नेचर की बात कर रहे हैं। ऐसा पर्सन जिन्हें पैसा खर्च करना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है, ऐसे पर्सन को हम हमारी भाषा में क्या बोलते हैं? कंजूस या फिर मक्खी चूस जिसे हम कहते हैं। अक्सर ये सेंटेंस आपने फिल्मों में भी सुना होगा। ठीक है, तो चीप स्टेक का जो मतलब है वो क्या होता है? कंजूस पर्सन। ठीक है, तो ऐसे पर्सन से अगर आपका सामना हो जाए, या तो वो आपका फ्रेंड में कोई फ्रेंड हो सकता है, जब कभी भी आप ट्रीट मांगते हैं तो वो अक्सर कुछ ना कुछ बहाने बना देता है ताकि उसके पैसे ना उठें। तो आप नेक्स्ट टाइम उन्हें बजाय कंजूस कहने के आप वर्ड यूज़ कर सकते हैं, you are cheapskate guys. Okay, oddball, a strange person. आपने देखा होगा कई ऐसे पर्सन से हमारी लाइफ में मुलाकात हो जाती है या टकराव हो जाता है, जब हम देखते हैं बड़ा अजीब सा पर्सन है, मतलब उसकी हरकतें कुछ अजीब सी लगती है, एक नॉर्मल इंसान की तरह उसकी हरकतें बिल्कुल भी नहीं लगती है, तब हम ऐसे पर्सन को क्या कहेंगे? स्ट्रेंज, अजीब पर्सन, बिल्कुल ओड बोल है यार, मैं तो समझ ही नहीं पा रही हूँ आखिर ये कर क्या रहा है, क्या सोच रहा है, क्या कर रहा है। ठीक है, खुद ही दस बार लिख लिया, खुद ही दस बार मिटा के खुद ही चेक कर रहा है, बड़ा अजीब सा पर्सन है, समझ में ही नहीं आया। कपड़े चेक कर रहा है, फिर उतार रहा है, फिर चेक कर रहा है, फिर प्रेस कर रहा है, क्या पता नहीं अजीब अजीब सी हरकतें कर रहा है, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। तो बड़े जो कंफ्यूज टाइप के जो पर्सन होते हैं, जिसे देख के हम भी कंफ्यूज हो जाते हैं, ऐसे पर्सन को आप क्या कहेंगे? A strange person, oddball.
नेक्स्ट, ट्रबल मेकर और class clown. The first causes trouble and the second makes everyone laugh. अब ऐसे पर्सन जो बहुत ज़्यादा जो है ट्रबल मेकर होते हैं और क्लास क्लाउन, मतलब ऐसे पर्सन जो सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा परेशानियां पैदा करते हैं, बहुत ज़्यादा परेशानियां पैदा करते हैं, उसके बाद में सेकंड टाइम में क्या करते हैं, दूसरों को हंसाते हैं। ठीक है, बहुत ज़्यादा पहले तो एकदम मतलब परेशान कर देते हैं किसी बात को लेके, ठीक है, फिर अचानक ही उस बात को वो कन्वर्ट कर देते हैं, एक हंसी का माहौल बना देते हैं। ठीक है, ऐसे पर्सन जिसमें एक्चुअली डुएट क्वालिटी होती है, जो प्रॉब्लम, प्रॉब्लम भी क्रिएट कर देते हैं और उसका सॉल्यूशन भी खुद ही बता देते हैं, परेशान भी खुद कर देते हैं और हंसा भी खुद ही देते हैं। तो ऐसे पर्सन को हम क्या कहेंगे, ट्रबल मेकर या फिर क्लास क्लाउन। ऐसे पर्सन वैसे बहुत कम होते हैं लाइफ में जो हमें परेशान भी करते हैं और हमें खुश भी करते हों। ठीक है, तो ऐसे पर्सन को ज़रूर अपनी लाइफ में रखिए जो हमें परेशानी भी देते हैं और हमें खुश भी करते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप डायरेक्टली जो है बहुत ज़्यादा ऐसे पर्सन को लेके रख लेंगे, वो सिर्फ परेशानियां ही देते रहें। ओके, तो आप ऐसे पर्सन को बोल सकते हैं ट्रबल मेकर या फिर class clown. Next, cry baby. Someone who cries a lot and for no good reason, not a real baby. Okay, cry baby मतलब अक्सर आपने ऐसे पर्सन को देखा होगा जो बहुत ज़्यादा रोते रहते हैं, वो भी बिना ही रीज़न के, एनी टाइम रोते रहते हैं, जिसे अक्सर हम हमारी भाषा में क्या कहते हैं, रोतड़ू इंसान आ गया। ठीक है, मतलब जब देखो बिना वजह ही, बेवजह ही सिर्फ रोते ही रहते हैं। ठीक है, ऐसा नहीं है कि वो छोटे बच्चे हैं इसीलिए रो रहे हैं, बिल्कुल नहीं। एक मैच्योर पर्सन भी जो काफ़ी बड़ा है, मैच्योर है, एडल्ट है, फिर भी बेवजह ही, मतलब अक्सर हम रोते हैं तो उसके पीछे एक रीज़न होता है, या तो हमें फीलिंग हर्ट हो चुकी हो किसी के लिए, या हम वाउंड हो चुके हैं, या हमारा एक्सीडेंट हो गया है, या हमारा कोई अपना चला गया है, या किसी से दूरी आ गई है, या किसी से लड़ाई हो गई है। तो कई रीज़न है हमारे रोने के लाइफ के अंदर। ठीक है, लेकिन कोई बेवजह ही रो जाए, कोई रीज़न भी नहीं है उसके पास, छोटे बच्चों की तरह वो है बड़ा लेकिन बच्चों की तरह बिहेव कर रहा है और रोता रहता है, तो ऐसे पर्सन को हम क्या कहेंगे, क्राई बेबी। मतलब रोते रहो बच्चों की तरह, पता नहीं क्या ऐसी हरकत कर रहे हो।
Pain in the neck. Someone is really annoying and causes you a lot of aggravation. अब ऐसे टाइप के लाइफ में हमें कई पर्सन मिलते हैं। इवन आपको अगर कोई जानता भी ना हो या आप भी उन्हें नहीं जानते हैं, फिर भी ऐसे पर्सन की जो क्वालिटी होती है ऐसे पर्सन की, वो हमें लाइफ में कहीं ना कहीं तो मिल ही जाते हैं या टकरा जाते हैं जानबूझकर। अब ऐसे पर्सन क्या है अभी, पेन इन द नेक, मतलब ऐसे पर्सन जो हमेशा चिढ़ाए हुए टाइप के होते हैं, मतलब हमें चिढ़ा देते हैं, कोई अपनी ऐसी हरकतें करते हैं वो लोग कि हम उनकी आदतों से एकदम गुस्से हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं, चिड़चिड़े टाइप के हो जाते हैं उनके बिहेवियर से, ठीक है। तो ऐसे पर्सन जो आपको बहुत ज़्यादा एनोइंग कर देते हैं और उनकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, आप चिड़चिड़े टाइप के हो जाते हो और वो लोग हमें बहुत ज़्यादा गुस्सा दिला देते हैं। तो ऐसे लाइफ में कौन से पर्सन कहलाते हैं हमारे? क्रिटिसाइजर्स। ऐसे क्रिटिसाइजर लाइफ में बहुत मिलते हैं हमें, जो बेवजह ही अपने कामों को छोड़कर दूसरों को परेशानियां देने में बड़ा मज़ा फील करते हैं, ठीक है। तो ऐसे पर्सन से आप हमेशा दूर रहिए जो हमारे क्या करते हैं, पैन इन द नेक, हमारे दिमाग की जो है क्या कर देते हैं, दही सी कर देते हैं। तो जो आपको चिढ़ा दे या आपको गुस्सा दिला दे, ऐसे पर्सन से हमेशा आपको दूरी रखनी चाहिए। Okay, last, fair weather friend. Okay, someone who is good friend when everything is fine. आपने जो है ये सेंटेंस या वर्ड या फ्रेज अक्सर सुना होगा ऐसे फ्रेंड के लिए। आपने बचपन में एक कहानी सुनी होगी, आपको याद होगी शायद, बियर वाली और टू फ्रेंड्स वाली, जिसमें उसका एक फ्रेंड जो है क्या करता है, उसे मुसीबत के वक्त छोड़कर पेड़ के ऊपर चढ़ जाता है, फिर बियर आता है और वो चला जाता है इसको सुन के कि ये मरा हुआ है। तो ऐसे दोस्त जो अगर आपके पास सपोज कीजिए आपकी लॉटरी लग गई एक करोड़ रुपए की, तो जो आपके फ्रेंड ना भी थे फिर भी आपके पास मक्खियों की तरह भिन भिनाते हुए आ गए कि तू ही मेरा सबसे अच्छा और प्यारा दोस्त है, ठीक है। लेकिन जैसे ही सपोज करो वो लॉटरी पे पानी फिर गया हो और बर्बाद हो गया हो, वो लॉटरी बजाय किसी और की किसी और की लग गई, तो वो छोड़कर आपको भाग जाएंगे। मतलब मौसमी जो फ्रेंड्स होते हैं, इन सिंपल वे में फेयर वेदर फ्रेंड मीन्स जो मौसमी फ्रेंड्स हो, अच्छा मौसम आया तो वो आपके पास आ जाते हैं, बुरा मौसम आया तो वो आपको छोड़कर चले जाते हैं। मतलब दल बदलू टाइप के फ्रेंड जो होते हैं, जो हमेशा अपने मतलब के लिए उन्हें दोस्त बना लेते हैं, मतलब निकल जाए तो उन्हें छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ऐसे पर्सन क्या होते हैं, जो आपके अच्छे होते हैं तब अच्छे हो जाते हैं, ख़राब माहौल हो जाए तो वो आपको छोड़कर चले जाते हैं। ऐसे फ्रेंड्स को क्या कहेंगे, ऐसे पर्सन को हम क्या कहेंगे, फेयर वेदर फ्रेंड, मतलब मौसम की तरह बदलते हुए फ्रेंड, जैसा मौसम वैसा फ्रेंड, अच्छा मौसम अच्छा फ्रेंड, ठीक है, तो ये है fair weather friend. I hope so कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा और काफ़ी यूज़फुल होगा आपके लिए। तो जब कभी भी ऐसे पर्सन आपकी लाइफ में मिले तो आप डेफिनेटली इन सेंटेंस को उनके सामने यूज़ करें, काफ़ी इंटरेस्टिंग और मज़े आएगा आपको यूज़ करने में। और आप इन्हें जो है अपनी डेली लाइफ में ऐसे पर्सन जब मिले आपको तो आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो जो भी मेरी टेस्ट सीरीज़ है आप लोगों की और इंग्लिश की जो सीरीज़ है, आप उसके लिए जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप सभी वीडियोस जो है देख सकते हैं सीरीज़ में। आई होप सो कि आपको ये काफ़ी अच्छा लगा होगा। Keep continuing with me this series. Thank you for watching. If you like my videos, please hit the bell icon for more updating videos and subscribe my channel Naz Pathshala. Thank you, take care, bye bye, and keep continue with me. Take care.